Asslam o alikum and welcome in Study Corner. तो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं English लैंग्वेज स्पोक करने के ऐसे सिक्स स्टेप्स से आप फॉलो कर कर English लैंग्वेज जो है वो fluently बोल सकते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले like my video, subscribe my channel, press the bell icon button ताकि इस तरह की जो भी वीडियोज़ हैं वो आप तक पहुंच जाएँ। तो आइए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम फर्स्ट स्टेप देखते हैं, listen to English every day. आपने सबसे पहले क्या करना है, जब भी आप चाहते हैं कि आपने English जो है वो आप fluently बोलें तो उसके लिए आपको क्या करना है कि आपने सबसे पहले आपका काम ये है कि आपने English को अपनी रोज़मर्रा की रूटीन बना लेनी है, आपने English को सुनना है। अब आपने उसको किस तरह से सुनना है English लैंग्वेज को, लिसन टू English रेडियो। आप English रेडियो सुन सकते हैं रोज़ाना। English जब वो आप रेडियो सुनेंगे तो आपको जो है एक्सपीरियंस होगा, वर्ड्स का पता चलेगा, न्यू न्यू वर्ड्स जो हैं आपके सामने आएंगे। Watch English TV and go to English movies. तो अब ये तीन यहाँ पे स्टेप हैं। फर्स्ट जो है हमारे पास step listen to English every day. तो इसके अंदर आपने तीन जो है ये जो स्टेप है उसे फॉलो करना है कि आपने सबसे पहले English रेडियो, देन आपने watch English TV, TV English जो मूवीज़ होती हैं उन्हें आपने देखना है, English जो है series होती हैं उन्हें आपने देखना है। जब आप ये देखेंगे ना, आप अपने रोज़ाना की रूटीन में उन्हें बनाएंगे, आप English सुनेंगे, आप उसे देखेंगे मूवीज़ को, उसकी जो है आप बातें जो वो भी उसमें जो डायलॉग English के आप वो देखेंगे तो आपको जो है एक्सपीरियंस होगा, आपको न्यू न्यू वर्ड्स जो हैं वो दिखाई देंगे, आपको पता चलेगा कि कौन कौन से न्यू वर्ड और किस किस तरीके से जो है वो English बोली जा रही है। तो फर्स्ट स्टेप जो है हमारा English बोलने का वो ये है कि आपने अपनी जो है रोज़मर्रा की रूटीन बना लेनी कि आपने जो है English जो है वो डेली यूज़ में जो है वो सुननी है। सेकंड स्टेप है हमारा make an English is a friend. आपने क्या करना है, अपने जो है फ्रेंड बना लेना है, ठीक है। अपने जिस तरह आपने एक ग्रुप बना लेना है या फिर आप, आपने जो है अपना एक साथी, अपना फ्रेंड बना लेना, उसके साथ आपने क्या करना है, English में बात करना है, ठीक है। Make up conversation, practice dialogue and use beginners text book. आपने इसमें क्या करना है सेकंड स्टेप में कि सबसे पहले आपने जो है कन्वर्जेशन करनी है, फिर आपने क्या करना है कि आपने डायलॉग्स जो है उनकी प्रैक्टिस करनी है, आपने डायलॉग बोलने हैं अपने फ्रेंड के साथ। एंड थर्ड हमारा क्या है, आपने टेक्स्ट बुक जो बिगनर टेक्स्ट बुक है ना, आप वो भी यूज़ कर सकते हैं इसके लिए, सेकंड स्टेप के लिए। तो आपने क्या करना है, अपना फ्रेंड बनाना है, उसके साथ अपने रोज़ जो है डेली जो है आपने उसके साथ कुछ जो है कन्वर्सेशन करनी है English के अंदर और कुछ डायलॉग जो है उनकी प्रैक्टिस करनी है आपने, ठीक है। थर्ड स्टेप है हमारे पास रीड English stories. जिस तरह मैंने आपको बताया कि आप जो हैं वो English जो है टीवी भी देख सकते हैं, series भी देख सकते हैं, आप movies भी देख सकते हैं। आप उन्हें रोज़मर्रा के रूटीन में सुने तो इस तरह के आपके क्या करना है, सिर्फ अपने लिसनिंग नहीं करनी बल्कि आपने रीडिंग भी करनी है। आप जब रीडिंग करते हैं तो रीडिंग से भी आपकी जो स्किल है English बोलने की वो आपकी जो है ज़्यादा हो जाती है, ठीक है। रीड English stories, आपने English stories जो हैं जैसे नॉवेल हो गए, बुक्स हो गई, तो आपने उन्हें क्या करना है, उन्हें रीड आउट करना है, ठीक है। स्टार्ट विथ चिल्ड्रंस बुक, आपने जो है स्टार्टिंग जो है चिल्ड्रन की बुक से करनी है। आप चिल्ड्रन की कोई बुक उठाएं बच्चों की, उससे आप रीड करना स्टार्ट करें। Then try easier readers and read advertisement sign and label. उसके बाद आपने क्या करना है कि अपने जो है एडवर्टाइजमेंट जिस तरह आ जाती हैं या कुछ साइन बोर्ड्स या लेबल्स जो होते हैं लगे हुए कहीं पर बाहर, आपने उन्हें क्या करना है, रीड करना है। जब आप रीड उन्हें करेंगे तो आपको जो है उससे भी न्यू न्यू वोकेबलरीज जो हैं वो आपके सामने आएंगी। तो थर्ड हमारा स्टेप है read English stories. Number four step पे हमारे पास राइट डाउन न्यू वर्ड्स। तो आपने क्या करना है, न्यू वर्ड्स जो हैं उन्हें आपने लिखना है, ठीक है। Start a notebook for a new words, एक नोटबुक लें, उसके बाद आप न्यू वर्ड्स जो आपके सामने आते हैं आप उन्हें राइट डाउन करें। Write words in alphabetical order, आपने क्या करना है कि उन जो वर्ड्स हैं उन्हें आपने अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर्स में लिखना। जिस तरह आपने ए लिखा है तो आपने ए के सारे जो वर्ड्स आपके सामने आ रहे हैं न्यू वर्ड्स उन्हें आपने लिखना है। Then आपने बी की series शुरू करनी है, देन सी की जो series है उसे शुरू करना है। और उसके बाद आपने क्या करना है, उन वर्ड्स के साथ आपने एग्जाम्पल जो हैं सेंटेंस वो आपने लिखते हैं। जब आप ये करेंगे तो आपकी जो है वोकेबलरी भी बढ़ेगी और आपको उसके एग्जाम्पल भी समझ में आएंगे कि वो किसकी तरह, और then आप उसकी क्या करेंगे एवरीडे लाइफ लाइफ में जो है आप उसे यूज़ करेंगे तो आपकी जो है English जो है वो बेहतर होगी। तो नंबर फाइव जो है वो है कीप एन English डायरी। आपने अपने साथ जो एक English डायरी जो है वो रखनी है। स्टार्ट विथ वन सेंटेंस, आपने एक सेंटेंस के साथ स्टार्ट करना है, जिस तरह how do you feel, how is the weather and what did you do today. तो इस तरह के सेंटेंस जो है राइट अनदर सेंटेंस टुमारो, इस तरह के जो सेंटेंस है आपने रोज़मर्रा के जो रूटीन है आपने अपनी डायरी में लिखने ने लिखने ने और फिर नेक्स्ट डे जो है आपने वो दूसरे जो है वर्ड्स हैं या सेंटेंस हैं उन्हें आपने लिखना है। तो आपने अपने साथ जो है कि डायरी जो है वो रेडी कर लेनी है, जिसके ऊपर आप जो न्यू न्यू जो सेंटेंस हैं आप उनके साथ जो है वो लिख सकते हैं और उन्हें जो है प्रैक्टिस कर सकते हैं। नंबर सिक्स जो है हमारे पास वो है visit an English speaking country. आप English स्पीकिंग कंट्रीज़ पे विजिट कर सकते हैं, जिस तरह लर्न English मोर क्विकली। आप इससे क्या करेंगे, आप English जो है उसे मोर क्विकली जो है आप उसे लर्न कर सकते हैं। Stay with an English family, किसी English फैमिली के साथ आप स्टे कर सकते हैं। और हेयर नेटिव स्पीकर टॉक, जहाँ पर जो नेटिव स्पीकर होते हैं वो जो है बात करते हैं। तो ये थे six step to how to speak English fluently. तो I hope आप इन सिक्स स्टेप को फॉलो करके आप English जो है वो fluently बोल सकते हैं। तो if you have any query regarding this lecture you can comment in comment section box, I will solve your query. आज के लिए इतना ही काफ़ी है। Thank you so much, अल्लाह हाफिज़।